हाय ऑल, एक सिंपल सा लॉजिक है जो ना जाने लोगों को क्यों नहीं समझ में आता। हमारा जो हेल्थ है, हमारी जो बॉडी है, उसमें कोई भी चीज़ कंज्यूम करने के लिए बना है माउथ के थ्रू। जब भी आप माउथ के थ्रू कोई भी चीज़ कंज्यूम करते हैं तो वो फूड पार्टिकल पहले आपके माउथ में एक चेक होता है, वहाँ पर बहुत सारे एंजाइम्स उस पर एक्ट करते हैं, फिर वो जाता है फूड पाइप से होते हुए जहाँ पे टॉन्सिल्स भी हैं उसमें जर्म्स से लड़ने के लिए, फिर वो स्टमक में जाता है, स्टमक में हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ उसका रिएक्शन होता है और वहाँ से ये डिसाइड होता है कि फूड आगे फर्दर जाएगा या नहीं। अगर फूड, क्योंकि अगर उसमें कुछ हार्मफुल पार्टिकल्स हैं तो वो वॉमिट के थ्रू बाहर आ जाता है, अदरवाइज़ वो फिर आगे जाता है, और अगर फिर भी वो अच्छा नहीं है बॉडी के लिए तो बॉडी उसे लार्ज इंटेस्टाइन के थ्रू लूज मोशन से निकाल देता है। जब स्मॉल इंटेस्टाइन में फूड का एसिमुलेशन होता है, एब्जॉर्प्शन होता है, जहाँ पे हमारे जितने भी न्यूट्रिशन हमने कंज्यूम किए हैं वो एब्जॉर्ब होते हैं, तब जा कर के वो हमारे ब्लड स्ट्रीम में जाता है। तो इतने सारे रास्ते से चेक होकर के फूड हमारे ब्लड स्ट्रीम में फाइनली पहुँचता है। तो ये एक हेल्दी वे हुआ फूड को कंज्यूम करने का। बट अगर हम कोई भी चीज़ अगर डायरेक्टली इसे बाईपास करके स्किन के थ्रू इंसर्ट कर रहे हैं, हमारे चमड़े से इंसर्ट कर रहे हैं, तो वो डायरेक्टली ब्लड स्ट्रीम में आ जाता है, जिसके बहुत सारे साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं, इसके बहुत सारे हेल्थ पे हमारे कॉन्सिक्वेंसेज आ सकते हैं, बहुत सारे हमारे हेल्थ पे इसकी वजह से रैशेज़ वगैरह, ईचिंग, ये सब सब बहुत कॉमन है जब हम कोई भी चीज़ बाईपास करके बॉडी के अगेंस्ट जा करके इंसर्ट करते हैं। तो अपने हेल्थ का ध्यान खुद रखें और ख़ुद के डॉक्टर खुद बने। ज़्यादा जानकारी के लिए आप मेरे और भी वीडियोज़ देख सकते हैं। Thank you.